हलो फ्रेंज बहुत-बहुत स्वागत है आपका इंग्रिश रवांटेज यूट्यूब चैनल पर फ्रेंज इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूँगा इनको हम डिसकस करेंगे और यहां पर आपको इस साइट के बारे मैं बता देता हूँ यहां पर आपको वोकैबलरी की e-books free of cost available मैंने कराई हैं English IQ.in तो यहां से आप free of cost वोकैबलरी की e-books आप डाउनलोड करें और वोकैबलरी की एक सीरीज भी यहां पर चल रही है जिसमें current words मैंने describe किये हैं तो इनको भी आप जरूर पढ़ें चलिए देखते हैं इन questions को देखें कुछ इस तरीके के questions आए हैं और यह word replacement के questions हैं ठीक है तो इसमें देखें मैं बट्रेक बताता हूँ कैसे करना है आपको देखें प्रस्पेक्टिव होता है एक विचारधारा एक सूचने का तरीका ठीक है तो देखें है एक टू ब्रिंग का मतलब क्या है कि लाना है historical and comparative perspective to bear upon the intellectuals बेर अपॉन का मतलब है कि इस चीज के ऊपर उसका impact पढ़ना किसी किसी A का B के ऊपर impact पढ़ना उसको हम बोलते हैं bear upon तो यह जो perspective लाएगा यह कौन लाएगा ठीक है तो यहां पर किसी व्यक्ति का नाम किसी ग्रूप का नाम आना चाहिए क्योंकि वही historical and comparative perspective लेके आएगा ठीक है तो intellectuals को हम यहां पर लगा सकते हैं क्योंकि intellectuals ही historical and comparative perspective इसी किसी चीज़ का लेके आते हैं तो यदि आप intellectuals यहाँ पर लगाएं और present को यहाँ पर लगाएं तो यह हो जाएगा कि intellectuals have to bring a historical and comparative perspective to bear upon the present, to bear upon the present का मतलब है कि present के उपर, बरतमान के उपर जिसका फरक पड़े, तो यह sentence actually थोड़ा सा technical sentence है और इसी तरीके के sentence word replacement में आपसे पूछे जाते हैं, normally technical reports जो होती हैं, उसमें से sentences बीच में से लिये जाते हैं, तो आपको एक general idea होना चाहिए sentence में के sentence क्या कह रहा है, और trick के through आप इसको कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर intellectual ही आ सकता है, क्योंकि intellectual ही उस perspective को लेके आएंगे, जिसका प्रभाव present पर पढ़ेगा, bear upon का मतलब होता है impact पढ़ना, तो यहाँ पर a को e से आप replace कर सकते हैं, ठीक है, तो यह sentence आपका सही हो जाएगा, bring a यहाँ पर सही है, comparative यहाँ पर सही है, तो इसको आपको change करने की जरूवत नहीं है, a और e को change करने की जरूवत है, तो इस तरह के sentences, इस तरह के questions इस समय पू क्लास को आप end तक देखिए, ध्यान से सारी चीहां सुनिए, देखे, यहाँ पर हम देखते हैं, Mr. Abay persuaded the oromo liberation front, देखे, persuade का मतलब होता है किसी व्यक्ति को convince करना, मनाना, और persuade करने का काम एक व्यक्ति ही करता है, और यहाँ पर हमें यह पता पढ़ रहा है, कि यह एक व्यक्त the oromo liberation front, तू, अब देखे, तू के बाद आप piece नहीं लगा सकते, मतलब Mr. Abay ने persuade किया, convince किया, किसको, इसको convince किया, इस पार्टी को convince किया, यह काम करने के लिए, यहाँ पर, यहाँ पर two piece, यानि वर्ब की first form तो चाहिए, पीस तो वर्ब की first form है, यानि grammatically तो यह word सही लग है, लेकिन context इसका नहीं बन रहा है, मतलब Mr. Abay ने persuade किया, इस पार फ्रेंट को क्या करने के लिए, तो वो यहाँ पर आना चाहिए, यह आप यहाँ पर join लगाए, to join, ठीक है, तो यहाँ पर join एकदम सही होगा, और join को जब peace से आप interchange करेंगे, तो join वहाँ चला जाएगा, peace यहाँ आ जाएगा, और peace, देखिए, peace process, peace process, जैसे दो लोगों के बीच में battle हो रहा है, या कोई भी लडाई हो रही है, कोई भी dispute चल रहा है, तो उसके, उसमें जो peace करने की जो कोशिश की जाती है, उसको हम बोलते है, peace process, तो peace process यहाँ पर यह सही होगा, ठीक है, इसका context यहाँ पर बन जाएगा, और यहाँ पर इसको यदि आप change करते हैं, तो front to join, तो यहाँ पर इसका context बन जाएगा, यानि B and C, इसमें आपको change करना पड़ेगा, B and C का option इसमें दिया है, B and C, इसका answer होगा B, आप इसको यदि change करके पढ़के देखें, तो यह sentence हो जाएगा, Mr Abay persuaded the Oromo Liberation Front to join a wide-ranging peace process with the government, with the government सही है, तो यहाँ पर आपका answer होगा, B and C, तो ऐसे इन questions को आपको करना है, यह ज़रूरी नहीं है कि सारे word meanings आपको पता हो, एक general understanding हो आपकी English section की, तो उसके थूरू आप यह कर सकते हैं, अब हम देखते हैं, question number third, in Eritrea, देखें, इस तरह के words examiner इसलिए देता है कि student pressure में आ जाए, ठीक है, देखें, इसका नाम नहीं सुना, यह किसी country का है, किसी place का नाम हो सकता है, क्योंकि in जो है, यह place के नाम से पहले ही आ सकता है, तो यह किसी country यह किसी place का नाम है, इन Eritrea, the dictatorship used the, देखें, dictatorship जो होती है, वो क्या होती है, ताना शाही, जैसे हिटलर था, तो dictatorship जो है word यहाँ पर सही है, the dictatorship used, ताना साही ने use किया, किसको, the prolonged, अब देखिए, prolonged क्या है, एक adjective है, prolonged का मतनब है, जो लंबे समय से चला आ रहा है, तो prolonged क्योंकि adjective है, तो यहाँ पर एक noun होना चाहिए, यहाँ पर एक word को change करने की जरूवत है, अब देखिए, कौन सा word आ सकता है, चुकि यहाँ पर conflict लिखा हुआ है, इसलिए हम बोल सकते है, border conflict, border conflict यहाँ पर आप बोलेंगे, तो यह इसका context सही हो जाएगा, border का जो issue होता है, जैसे इंडिया पाकिस्तन का border का issue चलता रहता है, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ आप border आते हैं, तो यह सही हो जाएगा, repression of its critics का मतलब है, कि जो critics हैं, जो आपकी आलोचना कर रहे हैं, ठीक है, उनका repression, उनको दबाना, ठीक है, और डिक्रेटर का का कामी होता है, कि critics की आवाज को दबाना, तभी तो वो तानाशा बनता है, तो इसलिए यहाँ पर off एकदम सही होगा, यहाँ पर, बॉरडर के स्थान पर और off के स्थान पर बॉरडर आजाएगा, यहीं बी और ई, इसमें, एक्षेज करने की जरूवत है, देखें, बी इदो जगे दिया है, इहाँ पर बी दिया है, यहाँ पर भी दिया है, तो आपको AD भी देखना पड़ेगा, क्या AD को भी चेंज करने की जरूवत है यहां पर दिया है बी और एडी अब एडी को भी हम देख लेते हैं इन इरी ट्रिया दड़ डिक्रिटर्शिप अ कंस्क्रिप्शन एंड डिप्रेशन यह तो सही है दिया आएगा यहां पर यहांपर यहांपर भी दे दिया है इसका अंसर होगा केबल बी एंड ए कि यहांपको उस्किल्स अच्छिंर एक्स करता है ठीक है तो इसमें अनसर हो जाएगा आपका सी चलरे है नहीं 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 आएगा यहाँ इसको आपको चर्च करना पड़ेगा इंडिया ऑफन चाइन थूर्च थूर्च करते हैं जब किसी व्यक्ति वस्तु को देखते हैं तो लोक या सी वर्ड आना चीह यहां पर see through जैसे होता है ठीक है, तो c इसमें दिया है तो c इसमें हम यहाँ पर लगा देंगे और देखें, c जब यहाँ पर आएगा तो n यहाँ पर आजाएगा और n यहाँ पर इसलिए fit हो जाएगा क्योंकि यह bubble sound दी है यहाँ पर American दिया है तो इसलिए n यहाँ पर आपका fit हो जाएगा, और c c के साथ यह through word चला जाएगा तो definitely इसमें a और d को आपको change करना पड़ेगा, अब देखें a और d यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर नहीं है, a और d का option cable और cable यहाँ पर है अब a d अगर change होगा, तो फिर b e b change होगा, ठीक है लेकिन देखते हैं इसको पढ़के India often sees China through the हाँ India China को देखता है किस के दोरा prism के दोरा, prism के दोरा हम किसी व्यक्ति को देखते हैं, तो prism यहाँ पर आजाएगा और यहाँ पर आजाएगा off, off Indian action, American role off Indian action, तो off यहाँ पर सही हो जाएगा, और यहाँ पर prism सही हो जाएगा, तो इसका आंसर जो होगा, वो होगा आपका d ठीक है, d इसका answer आपका होगा, I hope आपको अच्छे तरीके से समझ में आया, कभी कभी यह काफी complicated रहते हैं, इस तरीके से इन questions को आपको करना है, मैंने इसमें 15 questions लिये हैं, सारे 15 questions का discussion आप पूरा अच्छा देखिए आराम से, ताकि फूर्थ का मीडियो भी exams हैं, उनमें आपको काफी help मिले, अब हम यहाँ पर दीखते हैं very significant tax shortfalls are likely even very significant tax shortfalls tax के shortfall की बात हो रही है, और जो tax shortfall है, वो significant हो सकता है, तो यह वड़ तो सही है, यहाँ पर are likely even in the current year unless the government takes unless वाले part में हम present simple tense का यूज़ करते हैं, तो takes proactive measures, तो इस पूरे sentence में किसी भी replacement की ज़रूवत नहीं है ठीक है, तो यहाँ पर इसका अंसर होगा, E, very significant tax shortfalls are likely even in the current year, मतलब tax shortfalls likely है, संभावित है, इस साल भी, even in the current year, मतलब इस साल भी, unless the government takes proactive measures, जब तक government proactive measures नहीं लेती proactive उपाए नहीं करती, significant tax shortfalls likely है, संभावित है, ऐसा हो सकता है तो यह sentence सही है, ठीक है next question देखते हैं, अब देखिए यह Phillips के कुछ questions है, simple इसमें आपको कुछ नहीं करना है, simple logic लगाना है, यहाँ पर A लगा हुआ है A आता है noun से पहले, यहाँ पर cable और cable noun ही आ सकता है इन दोनों में noun के बल scholar ही है, तो scholar ही आ सकता है, costumed noun नहीं है, convicting noun नहीं है, ठीक है, costumed को वर्ब की तरह भी हम यूज कर सकते हैं, adjective की तरह भी यूज कर सकते हैं, convicting present participle है, तो scholar ही noun है, इसमें आंसर होगा, only a आपको जरूरी नहीं है, पूरा sentence पढ़े हैं उसका मतलब निकाले हैं कि यहाँ लॉजिक से होता है, जो group होते हैं, groups में लडाई हो जाती है, conflict, dispute हो जाता है, उसकी वजाए से एक category को या एक group को दूसरी जगह जाना प्रता है, इसको हम बोलते हैं displacement, एक जगह से हटके दूसरी जगह जाना, उसको हम बोलते है displacement, misplace अदक्छी होती है, misplace का cable और cable displace ही आ सकता है, इसमें answer होगा, only B, ठीक है, तो simple questions है, ज्यादा cutting questions नहीं है, reading based questions है, इसलिए banking exams में दिया आप निकलना चाहते हैं, तो reading आप regular basis पर करिए, question A देखते हैं, आकी, देखे, A क्या है, एक article है, आकी, जैसे बोलते हैं, आकी point, आकी issue, ठीक है, तो key एक adjective के तरह यहाँ पर काम कर रहा है, यहाँ पर आपको एक noun चाहिए, जैसे मैं नहीं भी बताया कि a key point या key issue, तो यहाँ पर noun चाहिए आपको noun cable test है, बाकी यह noun नहीं है, conjoined, ed लगा है, ed तो verb में लगता है, तो यह noun नहीं है, इसमें भी ed लगाए, यह verb में लगता है, यानि cable और cable c ही इसमें answer हो सकता है, c इसका answer होगा, और बिना पूरा sentence पड़े, मैंने इसका answer आपको नेकाल के दिया है, ऐसे इन questions को आपको करना है, question number 9 दिखते है, another concern is about the formula to be used to, two आ गया यहां पर, यहां पर आ गया two, तो इसका मतलब क्या है, कि यहां पर verb की first form चाहिए आपको, क्योंकि यह two लगा हुआ है, और verb की first form है, cable distribute, unproductive तो adjective है, accusation noun है, verb cable distribute है, cable distribute ही आ सकता है, यहां पर answer होगा, only a, ठीक है, चलिए आगे देखते है, question number 10, and the government is currently ineffective in battling both economic and declining tax revenue, देखिये, economic क्या है, adjective है, यहां पर आपको noun चाहिए, क्योंकि noun को modify करता है, adjective, और यहां पर भी देखिये, tax revenue noun के form में लिखे हुए हैं, और इस noun को modify कर रहा है, यह declining, tax revenue कैसे है, declining है, नीचे जा रहा है, tax revenue, तो यहां पर economic के बगल में, यहां पर आपको एक noun चाहिए, और noun है, इसमें slow down, up hold actually, up hold का मतलब होता है, maintain करना, up hold में normally S लगता नहीं है, condemned, यह ED लगा हुआ है, यह verb है, तो यह दोनों इसमें नहीं आएंगे, इसमें answer cable और cable, C ही हो सकता है, answer होगा C, that is only C, इस तरह के questions में आप 100% आप score का सकते हैं, बैंक भी ओ प्री एक्जाम में, question number 11 देखते हैं, यह यहां से spot iner के question सुरू हो गए, और the biggest problem are, देखिए, biggest का मतलब है सबसे बड़ी, और किसी भी group में सबसे बड़ी या सबसे छोटी cable और cable एक ही चीज हो सकती है, ठीक है, इसलिए biggest problem जो होगी, वो एक ही होगी, इसलिए R नहीं आ सकता, इसका answer क्या होगा, A, बाकि पूरा sentence पढ़नेगी ज़रूद नहीं है, जैसे ही आप को इलर मिलती है, आप answer लगा देते हैं वहाँ पर, और उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं, और ये है एक sure success formula, sure success secret, पूरा question आपको नहीं पढ़ना है, meaning से आपको कोई मतलब नहीं है, केबल logic और trick को apply करना है, examiner केवल आपसे answer पूछ रहा है, कि किस पार्ट में answer है, examiner आपसे explanation नहीं पूछ रहा है, इस चीज़ को आप ध्यान से ध्यान रखिए इस चीज़ का, question 12 देखते हैं, today the political battleground that constitutes, constitute तो सही है क्योंकि ये battleground के साथ लगा हुआ है, तो ये singular है, सही है, our words is, is consolidated नहीं होगा, चूँकि देखे, examiner के बाद third form जब हम लगाते हैं, तो पैसे voice construction होता है, यहाँ पर examiner लगा हुआ है, तो ये consolidate नहीं होगा, ये होगा आपका, consolidated ये, और ये part किस में हैं, B में हैं, तो answer हो जाएगा इसका, B, ठीक है, is consolidated, it is consolidated, they are consolidated, इस तरीके से, it is consolidated, consolidated मतलब उसको strengthen करना, question number 13 देखे हैं, being a Nobel Peace Prize winner, he should come up with a national action plan, to resettles नहीं होगा, क्योंकि बाद वरप की first form आती है, S नहीं लगता इस में, ये गलत होगे आपका, C, answer होगा, ठीक है, आगे दिखते हैं, with the country set to go to elections next year, many fear that violence could escalate, इस sentence का मतलब में आपको बताता हूँ, with the country set to go to election next year, चुकि country set है, चुकि country तयार है, election process में जाने के लिए, अगले साल, many fear, काफी सारे लोग डरते हैं, that violence could escalate, कि violence बढ़ सकता है, देखे, यहाँ पर could और can दोनों ही आ सकते हैं, दोनों ही सही होंगे, can यदि आप लगाएंगे, तो इसका मतलब यह होगा, कि speaker जो है, इस sentence का वो यह बुल लाए है, कि violence के escalation के काफी ज़्यादा chances हैं, कोड में थोड़ा सा possibility, यह weak possibility के लिए आता है, can strong possibility के लिए आता है, लेकिन होते दोनों ही सही है, और दोनों को ही आप present tense में लगा सकते हैं, examiner ने इस code को आपको confuse करने के लिए यहाँ पर दिया है, लेकिन यह sentence जो है, यह सही है, इसमें कोई error नहीं है, many के साथ यहाँ पर fear ही आएगा, क्योंकि many plural है, तो fear मैस नहीं लगेगा, यह सही है, ठीक है, तो यह sentence सही है, देखिए, कुछ होते है sentence structures, sentence pattern जिनको बोलते हैं, और यहाँ पर examiner कहीं न कहीं, आपका sentence structure या sentence pattern की जो knowledge है, उसको check कर रहा है, और sentence pattern की जो knowledge होती है, वो आती है reading से, इसलिए reading करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, इसमें आपका answer हो जाएगा, E that is no error, अब आप देख सकते हैं, क्या यह question आपको कठें लग रहा है, बिल्कुल सरल questions है, 100% तक इसमें आप score कर सकते हैं, अब आप मेंस का issue है, कि मेंस में questions नहीं होते हैं, लेकिन मेंस में आप एक चीज़ देखिए, कि मेंस में आपको time ज़्यादा मिलता है, एक मिनिट से ज़्यादा का time मिलता है question को करने में, और उसका weightage भी ज़्यादा होता है, तो मेंस में भी आप आसानी से कर सकते हैं, मेंस का cut-off बहुत कम जाता है, मेंस को भी आप आसानी से आप निकाल सकते हैं, question number 15 देखते हैं, the Indian government has proposed in a white paper that it could, नहीं नहीं, could के साथ बर्ब की first form आएगी, could के साथ I can go, he could go, I should go, ठीक है, could के साथ could, should, may, might, must, इस अभी के साथ first form आती हैं, लेकिन यहां पर first form नहीं हैं, तो यह इसमें गलती है, C part में गलती है, the Indian government has proposed in a white paper that it could bring unilateral initiative for digital companies, C, इसमें आपका सही आंसर होगा, तो इस तरीके से यह 50 questions मैंने explain किया है, I hope आपको पसंद आये होगे, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं English to English भी आपको explain करूँ, क्योंकि काफी सारे estimates ऐसे हैं, जो English to English ही समझते हैं, तो एक वीडियो हिंदी में रहेगा, और एक वीडियो इंग्लिश में रहेगा, मैं कोशिश करूँगा कि English section के वीडियो classes को मैं English में explain करूँ, मतलब हिंदी में भी explain करूँ और इंग्लिश section में जो explanation हो, उसका एक अलग वीडियो बनाऊंते, इस बारे में आपकी क्या राय है, यह मुझे जरूर बताएं, और इस चैनल को आप subscribe जरूर करें, EnglishIQ.in इस website पर आप जरूर जाएं, यहाँ पर एक vocabulary की सीरी चल रही है, यहाँ से आप free e-books भी आप काफी सारी डाउनलोड कर सकते हैं, इसका link मैं नीचे description box में देदूँगा, वहाँ से इन e-books को आप free of cost डाउनलोड कर सकते हैं, यदि मेरा यह प्रयास आपको अच्छा लग रहा है, यह video classes मेरे आपको अच्छे लगते हैं, तो इस चैनल को आप जरूर subscribe करें, like करें, और इस video को जरूर जरूर share करें, अपने सभी friends के साथ और अपने सभी groups में, तो इस video class में इतना ही, अब मैं आपसे भी लूँगा next video class में, thank you.